टॉम हॉलैंड फ़िलहाल ज़ोर ज़ोर से Denzel Washington के ऊपर हंस रहे होंगे because Denzel ने ये रिवील कर दिया है कि Marvel Studios Black Panther 3 बनाने वाला है। और Denzel Washington खुद भी इस मूवी में रोल प्ले करने वाले हैं। Normally Tom Holland and Mark Ruffalo Marvel की चीज़ों को लीक करते हैं बट आज ये दोनों एक्टर्स इस बात पर हंस रहे होंगे कि Denzel Washington भी उनकी कंपनी को ज्वाइन करने आ गए हैं। बट फनी थिंग यहाँ पर यह है कि मैंने फैंस का रिएक्शन देखा है तो उनका कहना है कि Denzel Washington जो चाहे वो कर सकते हैं, केविन फाइगी उनके लिए कुछ नहीं कह सकते। और इस बात से मैं भी काफ़ी हद तक एग्री करता हूँ because वो एक लेजेंडरी आइकॉनिक एक्टर हैं और उन्होंने रिसेंटली black Panther 3 को लेकर एक न्यूज़ ड्रॉप की है कि वो BLACK PANTHER 3 में होने वाले हैं और एमसीयू में अपना डेब्यू करने वाले हैं। डेंजल टुडे शो में अपनी मूवी ग्लैडिएटर 2 के लिए इंटरव्यू दे रहे थे और सुनिए उन्होंने क्या कहा।
After that, Ryan Coogler is writing a part for me in the next Black Panther.
तो यहाँ उन्होंने अपनी फ्यूचर फिल्म्स के बारे में बताया कि वो अपने रिटायरमेंट से पहले इन मूवीज़ को करने वाले हैं, जहाँ उन्होंने कहा कि Ryan Coogler next Black Panther में उनके लिए पार्ट लिख रहे हैं।
After that,
तो यहाँ ये ऑफिशियली कंफर्म हो गया है कि BLACK PANTHER 3 आने वाली है और वो इस मूवी का पार्ट होने वाले हैं। Now recently हमने एक रिपोर्ट सुनी थी कि वो एमसीयू में डोरमामू का रोल प्ले करने वाले हैं। सो यहाँ तो ये क्लियर हो गया है कि वो मार्वल स्टूडियोज के साथ अपने पॉसिबल रोल के लिए मीटिंग्स में थे और शायद एक पॉइंट पर डोरमामू भी वो कैरेक्टर हो सकता था, but at the end Denzel को BLACK PANTHER 3 का कोई कैरेक्टर दिया गया है। तो फाइनली ये कंफर्म हो गया है कि Denzel Washington एमसीयू में BLACK PANTHER 3 में कोई कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं, तो वो डोरमामू नहीं बनेंगे। Now question ये आता है कि Denzel Washington कौन सा कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं और हमारे पास आपके लिए तीन पॉसिबल आंसर्स हैं। तो क्योंकि अभी हम मल्टीवर्स सागा में हैं तो वो टिचाला ब्लैक पैंथर का कोई वेरिएंट प्ले कर सकते हैं। हालाँकि जितना हम मार्वल की अपकमिंग मूवीज के बारे में जानते हैं तो ऐसा लगता है कि Black Panther 3 multiverse saga के बाद आने वाली है, because Marvel Avengers Secret War से पहले अपने ऑलमोस्ट सारे प्रोजेक्ट्स को रिवील कर चुका है, जहां पर ओनली एक या दो अननोन मूवीज बीच में आने वाली हैं। और ये पॉसिबल है कि BLACK PANTHER 3 उन मूवीज में से एक हो सकती है, बट वो एक्सपेक्टेड मूवीज जो इन स्लॉट्स को लेने वाली हैं वो है Doctor Strange 3, Scarlet Witch solo movie and Blade. और रायन कूगलर ब्लैक पैंथर के डायरेक्टर अभी इस मूवी की स्टोरी लिख रहे हैं, तो ये मूवी मल्टीवर्स सागा में नहीं आने वाली है, जिसका मतलब है कि Denzel Washington ब्लैक पैंथर का वेरिएंट प्ले नहीं करने वाले हैं। हालाँकि एक और कैरेक्टर है जो शायद आप लोगों ने भी सोच रखा होगा, अगर Denzel Washington Black Panther 3 में विलन का रोल प्ले करते हैं तो वो होगा Achebe. And I think Denzel Washington इस रोल को डेफिनेटली प्ले कर सकते हैं। अचेबी एक्चुअली मार्वल कॉमिक्स में एक ब्लैक पैंथर विलन है जो बेसिकली वकांडा के ऊपर टेक ओवर कर लेता है। एंड अचेबी की बैक स्टोरी भी काफी ट्रेजिक है, एक ऐसी स्टोरी जो उसे रेजफुल किलर बना देती है, जहां वो मेफिस्टो के साथ डील करता है। अचेबी के ओरिजिन की बात करें तो वो एक फार्मर था और एक छोटी सी अफ्रीकन कंट्री गुडाजा में रहता था। एक दिन नेबर कंट्री से कुछ रेबल सोल्जर्स उसके फार्म में आ जाते हैं। अचेबी उनकी हेल्प करता है, उन्हें फूड एंड केयर ऑफर करता है, बट अचेबी की वाइफ उन रेबल्स के लीडर के प्यार में पड़ जाती है। उसके बाद जब वो सोल्जर्स वहां से जाते हैं तो उसकी वाइफ को ले जाते हैं और अचेबी को 32 बार चाकू से मारते हैं, उसके फार्म को जला देते हैं और उसे मरने के लिए छोड़ देते हैं, लेकिन वो मरता नहीं है। उसके बाद अचेबी बदले की आग में अपनी सोल को मेफिस्टो को ऑफर करता है और उसके साथ डील करता है। Then अचेबी हर उस पर्सन को ट्रैक डाउन करता है जो कि उसकी वाइफ से कनेक्टेड था।
और वो हर एक रेबल को 32 बार स्टैब करके मारता है, जैसा कि उन्होंने उसके साथ किया था। एंड अचेबी एक्चुअली काफी स्मार्ट भी है, वो येल यूनिवर्सिटी ज्वाइन करता है और उसके पास मल्टीपल डिग्रीज भी हैं। Then वो खुद को यूनाइटेड स्टेट्स इंटेलिजेंस और रशियन माफिया के साथ जोड़ता है और फिर अफ्रीका वापस आ जाता है। और यहाँ वो बेसिकली एक एथनिक वॉर शुरू कर देता है जो कि थाउजेंड्स ऑफ रेफ्यूजीज को वकांडा में जाने के लिए मजबूर कर देता है। थोड़ा शॉर्ट में बताऊं तो वो ब्लैक पैंथर को मुश्किल में डाल देता है, जिससे ब्लैक पैंथर को यूनाइटेड स्टेट्स में ही स्टे करना पड़ता है। बट एंड में होता यह है कि अचेबी वकांडन गवर्नमेंट के ऊपर टेक ओवर कर लेता है और मेफिस्टो एंड रेमोंडा उसकी हेल्प करते हैं। Then eventually black panther को मेफिस्टो के रियल में ले जाया जाता है, जहां पर ब्लैक पैंथर मेफिस्टो को डिफीट कर देता है और इससे मेफिस्टो और अचेबी का रिलेशनशिप टूट जाता है। और फिर ब्लैक पैंथर कुछ एवेंजर्स लाइक कैप्टन अमेरिका के साथ मिलकर अचेबी को डिफीट कर देता है। तो ये वो कैरेक्टर है जो मेरे अकॉर्डिंग Denzel Washington प्ले करने वाले हैं। And I think it makes a lot of sense because बचे हुए ब्लैक पैंथर विलन्स में से ये एक सबसे बड़ा विलन है। किलमोंगर का यूज वो ऑलरेडी कर चुके हैं, क्लॉ एंड नेमोर भी ऑलरेडी अपीयर हो चुके हैं एंड इस तरह से मेफिस्टो को भी एमसीयू में ऐड किया जा सकता है। बट यहाँ पर कुछ और कैरेक्टर्स भी हैं, लाइक वो ब्लू मार्वल का कैरेक्टर भी प्ले कर सकते हैं। तो मुझे काफी अच्छा लगेगा अगर Denzel Washington ब्लू मार्वल को प्ले करते हैं तो। But I think Blue Marvel एक ऐसा कैरेक्टर है जिसे आप वन एंड डन नहीं कर सकते हैं। और क्योंकि डेंजल ने अपने टुडे शो इंटरव्यू में ये क्लियर कर दिया है कि वो कुछ मूवीज के बाद रिटायर होने वाले हैं, सो I think यहाँ पर वो एक ऐसा कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं जो कि एमसीयू में सिर्फ एक मूवी के लिए देखने को मिलेगा। तो I hope कि ब्लू मार्वल का कैरेक्टर वो ना हो, because मैं ब्लू मार्वल को वन एंड डन होते हुए नहीं देखना चाहता हूँ और मार्वल स्टूडियोज भी ऐसा नहीं करेगा। सो let's see. But यहाँ पर एक और ऑप्शन भी है और वो ये है कि मार्वल डेंजल के लिए एक टोटली न्यू कैरेक्टर लिखने वाले हैं, because उन्होंने कहा था कि Ryan Coogler new Black Panther movie में उनके लिए पार्ट लिख रहे हैं, सो मे बी रायन कूगलर उनके लिए एमसीयू में एक न्यू कैरेक्टर लिखने वाले हैं जिसे हमने एमसीयू और मार्वल कॉमिक्स में पहले कभी नहीं देखा हो। तो ये भी एक काफी कूल ऑप्शन है, कोई ऐसा कैरेक्टर जो उनकी पर्सनैलिटी और स्टाइल को टोटली मैच करता हो। और डेंजल अपने आप में एक आइकॉनिक पर्सनैलिटी है, सो वो कोई सा भी कैरेक्टर प्ले करें वो आइकॉनिक ही होने वाला है। बट मैं इस बात से भी बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ कि Denzel Washington एमसीयू में आने वाले हैं, तो मैं उन्हें एमसीयू में या तो अचेबी या उनके अपने किसी न्यू कैरेक्टर में देखना चाहूंगा। Now guys, आप कमेंट करके बताइए कि आप Denzel Washington को एमसीयू में कौन से कैरेक्टर में देखना चाहते हैं। क्या वो ब्लैक पैंथर का कोई वेरिएंट बन सकते हैं या फिर अचेबी या फिर ब्लू मार्वल या फिर कोई न्यू कैरेक्टर। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, because Marvel related updates हम डेली लाते रहते हैं।